नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। पाकिस्तानी महिला सीमा गुलाम हैदर और उसके भारतीय प्रेमी सचिन मीणा को ग्रेटर नोएडा की एक अदालत ने जमानत दे दी है, जिसके बाद दोनों ने जल्द ही शादी करने की बात कहते हुए जन्म जन्मांतर तक एक दूसरे के साथ रहने की कसम खाई है। लेकिन इस बीच सीमा के पाकिस्तानी पति ने जो खुलासे किए हैं उससे सीमा पर शक और बढ़ गया है। हम आपको बता दें कि पाकिस्तानी महिला सीमा गुलाम हैदर के भारत में अवैध रूप से रहने को लेकर उसे और सचिन मीणा दोनों को पुलिस ने 4 जुलाई को गिरफ्तार किया था। सीमा पर भारत में अवैध रूप से प्रवेश करने और सचिन पर अवैध अप्रवासी को शरण देने को लेकर मामला दर्ज किया गया है। दोनों ने 4 जुलाई को पुलिस और मीडिया के समक्ष एक दूसरे से प्यार करने की बात कबूल की थी। दोनों ने भारत सरकार से आग्रह किया है कि उन्हें शादी करके एक दूसरे के साथ भारत में रहने की अनुमति दी जाए।
मैं सर सरकार जी से यही निवेदन करता हूँ कि हम दोनों बस साथ रहना चाहते हैं। ये मुझसे शादी करना चाहती है, मैं इससे शादी करना चाहता हूँ। एक दूसरे के जन्म के साथी बनना चाहते हैं हम दोनों। और सर क्या कहते हैं, इसने हिंदू धर्म भी अपना लिया। हमने पशुपतिनाथ मंदिर में शादी भी करी थी, उस दिन से ही इसने हिंदू धर्म अपना लिया है। और जो सरकार की निगाह में जो हिंदू धर्म होगा वो भी अपनाएँगे हम। हमारी निगाह में जो था वो अपना लिया।
सचिन के साथ मैं इनकी पत्नी हूँ, बाकी कोर्ट की शादी रहती है, हम एक दो दिनों में कर लेंगे और मैं यहीं रहना चाहती हूँ, मैं वापस नहीं जाना चाहती हूँ। उनको कह दें कि वो अपनी पहली बीवी और पहले बच्चे पाल लें, हमारी ज़रूरत ना उनको पहले थी ना हमें उनकी अब ज़रूरत है। वो अपनी पहली बीवी बच्चों के साथ खुश रहे। यही अपील है कि मैं वापस नहीं जाना चाहती, मैं यहाँ रहना चाहती हूँ, यहाँ की मुझे नागरिकता मिल जाए मेरे बच्चों के साथ। मतलब जैसे रखेंगे जहाँ रखेंगे, अगर कानून यहाँ का मतलब कोई डाउट है उनको तो मुझे कहीं भी रखेंगे, जैसे रखेंगे मैं रह लूँगी, पर मेरा पति मेरे बच्चे साथ हो। नेपाल से आई सर। पहले तो यहाँ के वीज़े के लिए अप्लाई करा, यहाँ का वीज़ा नहीं मिला मुझे। वहाँ बहुत सारी चीज़ें चाहिए यहाँ का वीज़ा पाने के लिए, वो भी ढाई तीन महीने बाद रिज़ल्ट आता है कि मिलेगा कि नहीं मिलेगा। नहीं मिला, ज़्यादातर नहीं मिलता मुस्लिम को ना, तो मैं मुस्लिम थी तो मुझे वीज़ा नहीं मिल रहा था, तो इसी कारण मैंने नेपाल का रास्ता अपनाया।
हम आपको बता दें कि यह दोनों वर्ष 2019 में ऑनलाइन गेम पबजी के माध्यम से एक दूसरे के संपर्क में आए थे और आखिरकार पाकिस्तानी महिला अपना वतन छोड़कर ग्रेटर नोएडा में आकर सचिन के साथ रहने लगी। अधिकारियों ने कहा है कि दोनों ग्रेटर नोएडा जेल में बंद थे। बाद में जेवर दीवानी अदालत की कनिष्ठ डिवीजन के न्यायमूर्ति नजीम अकबर ने दोनों को जमानत दे दी। इस मामले में सचिन के पिता नेत्रपाल सिंह को भी एक अवैध प्रवासी को शरण देने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था और नेत्रपाल को भी जमानत मिल गई है। आरोपियों के अधिवक्ता हेमंत कृष्ण पाराशर ने कहा है कि अदालत ने जमानत के साथ एक शर्त रखी है कि जब तक मामला चल रहा है सीमा अपना निवास स्थान नहीं बदलेगी और दोनों नियमित रूप से अदालत के समक्ष अपनी उपस्थिति दर्ज कराएंगे। अधिवक्ता ने यह भी दावा किया है कि सीमा और सचिन ने इस साल की शुरुआत में नेपाल में शादी कर ली थी और महिला को पाकिस्तान वापस जाने पर अपनी जान को खतरा महसूस हो रहा है।
अधिवक्ता हेमंत कृष्ण पाराशर ने बताया है कि सीमा ने मुझे लिखित में बताया है कि उसने और सचिन ने नेपाल के काठमांडू में शादी कर ली है। मैंने अदालत को इसकी जानकारी दी है। मैंने यह भी दलील दी कि सीमा पहले पाकिस्तान से नेपाल गई और फिर भारत आई। नेपाल से भारत आने वालों को पासपोर्ट या वीज़ा रखने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि अदालत ने दलीलों से सहमत होकर जमानत दे दी। हम आपको यह भी बता दें कि इस प्रेम कहानी में एक नया मोड़ भी आ गया है, क्योंकि Seema Haider के पति ने एक टीवी समाचार चैनल को दिए साक्षात्कार में कुछ खुलासे किए हैं। Seema Haider के पति ने दावा किया है कि उससे भी Seema Haider ने इसी तरह लव मैरिज की थी। उसने बताया है कि मेरे परिवार के लोग राजी नहीं थे, लेकिन मैंने तब भी उससे शादी की थी। उसने सरकार से मांग की है कि उसके बच्चों को वापस लाया जाए। सीमा के पति गुलाम हैदर ने अपने साक्षात्कार में बताया है कि सीमा ने घर बेच दिया और जो पैसे मिले उसके साथ सारी ज्वेलरी को समेटा और बच्चों को लेकर यहाँ से चली गई। गुलाम ने कहा कि उसे कभी सीमा पर शक नहीं हुआ था, लेकिन उसे बाद में अपने रिश्तेदारों से पता चला कि वह दुबई चली गई है। फिर सोशल मीडिया से पता चला कि वह नेपाल चली गई है और फिर उसके भारतीय जेल में बंद होने की जानकारी मिली। गुलाम हैदर ने बताया है कि उसकी पत्नी को पबजी गेम की लत लग गई थी। यही नहीं, एक और जहां सीमा कह रही है कि उसके पति ने उसे तलाक दे दिया था, तो वहीं उसके पति गुलाम ने इस बात को गलत बताते हुए सीमा से वापस लौटने की गुजारिश की है। गुलाम हैदर का कहना है कि वह सीमा से बहुत प्यार करता है और पूरा विश्वास करता है, इसलिए घर भी उसके नाम करा दिया था। गुलाम हैदर ने बताया है कि वह विदेश में रहते हुए घर बनाने के लिए अपनी पत्नी को पैसे भेजता था और फ़ोन पर बात करता था। उन्होंने अपने साक्षात्कार में कहा है कि उनका घर छोटा था, इसलिए उसकी मरम्मत के दौरान सीमा एक किराए के मकान में रहने लग गई थी। गुलाम हैदर ने कहा कि वह सोच रहा था कि मकान बनने के बाद सीमा उसमें बच्चों के साथ वापस आ जाएगी, लेकिन वह तो भाग गई। गुलाम हैदर ने सीमा से अपने निकाह के बारे में बताया है कि कोर्ट में शादी हुई थी। गुलाम ने बताया है कि जब उनकी बिरादरी के लोगों ने इस शादी को स्वीकार कर लिया तो वह लोग कराची में रहने चले आए। गुलाम हैदर ने कहा कि वो वहाँ ऑटो रिक्शा चलाता था और घर ठीक से चल रहा था, लेकिन ज़्यादा पैसे कमाने के लिए वह सऊदी अरब चला गया और वहाँ कड़ी मेहनत कर पैसे घर भेजे ताकि मकान बन सके। सऊदी अरब में रह रहे गुलाम हैदर ने यह भी बताया है कि उसकी सीमा से मुलाकात कैसे हुई थी। उसने अपने साक्षात्कार में कहा है कि एक फ़ोन कॉल के जरिए उनका संपर्क हुआ था। बाद में तीन चार महीने फ़ोन पर ही बात होती रही। इसके बाद उन्होंने शादी करने का फैसला किया, लेकिन गुलाम के परिवार के लोग इस बात से खुश नहीं थे। लेकिन बाद में सभी ने सीमा को स्वीकार कर लिया था। लेकिन अब जो उसने किया है उसके बाद सभी रिश्तेदार यही ताना दे रहे हैं कि हमने तो पहले ही चेतावनी दी थी।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।